नमस्कार प्रिये विद्यार्थियों आज हम विकॉम पार्ट पर्थम वर्ष के लिए EFM PEPPER 2 भारतिये बेंकिंगें वितिये वेस्था इंडियन बेंकिंग फाइनेंशियल सिस्टम में यूनिट संख्या फोर्थ का अधिन कर रहे हैं ये आपके यूनिट संख्या फोर्थ का अंतिम चेप्टर और अंतिम टोपिक है जिसमें हम चेप्टर का अधिन कर रहे हैं भारत में वीतिये चेटर में सुधार जो की आज का अपना बहुत ही इंपोर्टेंट टोपिक जो की आपके एकजाम में इसका प्रसं आता ही आता है वेरी वेरी इंपोर्टेंट मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूसन है अपना क्यूसन है भारतिय बेंकिंग परनाली में सुधार के लिए जो नर्शिम समिती है उनकी परमुक सिफारी से कौन कौन सी है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे क्यूंकि पिछले वीडियो में हमने चर्चा की थी कि भारतिये बेंकिंग वीतिये वैस्था की कौन-कौन सी समच्चाएं है उन समच्चाओं के समाधान के लिए नर्शिम समिती गुनिस सो इकराणमे में गठित की गई जिसमें अनेक परकार की सिफारिसे का किर्यानवन किया गया भारत में वीतिये बेंकिंग के सुधार के लिए जो नर्शिम समिती हैं उनकी अनेक परकार की सिफारिसे हैं जो की निम्न लिखित है पहली सिफारिस तो ये है कि बेंकिंग चेतर में या उसके धाचे में तीन या चार गुणे में पुनर गठन किया जाए या अंतराश्टिय इस तर पर अपनी पहचान बना सके दूसरी है आठ से दस राश्टिय बेंकों की साखाओं का जाल देश भर में फेला हो जो सार्व भोमिक या यूनिवर्सल बेंकिंग परदती पर आधारित हो तीसरी सिफारी से इस्थानिय बेंक परिचालिन छेतर विशेश तक सिमित हो चोथा है छेत्रिय गरामिन बेंक और गरामिन बेंकों का परिचालन गरामिन छेतरों तक सिमित हो तथा उनके वेवसाई में करसी और संबंदित गती वीदियों की अधिकता हो परन्तु लाब परदता का भी पूरा ध्याने रखा जाना चीए। पाँचवी सिभारिस की हम बात करें तो परतेख सारुजनिक छेतर के बेंक के दौरा एक या अधिक गरामिन बेंकिंग साहिक इकाया खोली जाएं तो उनकी सभी गरामिन साखाओं का अधिकरन कर सकें। छेतरी गरामिन बेंकों को सभी परकार की बेंकिंग विवस्था या बेंकिंग विवस्था करने की अनुमती हो साखाओं के लिए लाइसेंस परनाली समाप्त की जाए और साखाओं खोलने या बंद करने का काम संबंधित बेंकों पर छोड़ दिया जाएं। अगली सिफारिस हैं जो विदेशी बेंक हैं भारत में जमाओं के रूप में साहे कमपनियों के रूप में कारेले खोलने की अनुमती दी जाए जिससे भारत में बेंकिंग परनारी सुदड़ हो सके अगली सिफारिश की हम बात करें तो विदेशी बैंकों से वही अपेक्साइं की जाएं जो भारतिय बैंकों से की जाती है भारतिय बैंकों के विदेशों से परिचालन तरक संगत बनाया जाए ये भी इसकी सिफारिश है अगली सिफारिश की हम बात करें कि बैंकों में कारियों के लिए कम्प्यूटी करत या कम्प्यूटी करन को बढ़ाया जाए अधिक से अधिक कारिये कम्प्यूटर के माध्यम से संपाधित किया जाए तो कम्प्यूटि करत्मी किया जाए जिससे आसानी से कम्प्यूटर का सहरा लेके तीरवगती से बेंकिंग किरियें आसानी से किरियानवित हो सके बेंकिंग आयों की स्थापना की आवसकता इसमें नहीं है क्यूंकि खुद ही नर्शिम समीती एक निकाई के रूप में भूमिका का निर्वहन करती है परते एक अलग बेंक को अधिकारियों की भरती की अनुमती जी जाए जिस सहाइक तरीके से किरियानवन हो सके परिवेक्शी स्थाप दोवारा निर्शन का काम आंतरिक लेखा परिक्षन और आंतरिक निर्शन रिपोर्ट पर आधारित हो सके पंदर्वी है बेंकिंग परनाली पर रिजरो बेंक तथावित मंतराले के बेंकिंग विवाग का दोहरा नियंतर्ण समाप्त किया जाए और रिजरो बेंक को ही बेंकिंग परणाली को नियमन का दाइतों भी सोपा जाना चाहिए बेंको तथावीती कारियों के परवेक्षन के लिए रिजरो बेंक के नियंतर्ण में एक अलग अर्द स्वायत पूर्ण प्राहधी करण भी बनाया जाना चाहिए जिस सें कारिय सुगम और सही तरीके से संपादन हो सके बैंकों के मुखे कारिय दिखारियों या निदेशकों की नुक्ती राजनितिक रूप सें मुक्त किया जाए राजनितिक छेतर को इसमें बढ़ावा नहीं हो क्योंकि बेंकिंग छित्रों के कारियों को संपादित करने के लिए कोई भी करमचारी जब न्युक्त होता है वो करमचारी या अधिकारी में राजनितिक अस्थचेप नहीं होना चाहिए ये नर्शिम समिती की सिफारिसों में उल्लेखीत है बेंक की SLR को पांच वर्श के भीतर चरणबद कारिय करम के तहट गटा कर 25% से नीचे किया जाए जिस से बेंकिंग गतीवीदियां सुद्दर्ड हो सके CRR को भी इसी परकार से गटाया जाए कैज रिजर्वर रेशो जो की बेंक का नकद कोसान उपात होता है उसकी गटानों की सिफारी से नर्शिम समीती करती है कि किस परकार से CRR को गटाया जाए निर्देशित रिण कारिकरम को चरणबद रूप से समाप्त किया जाए निर्देशित रिण कारिकरम को चरणबद तरीके से समाप्त किया जाए क्योंकि रिन पर किर्या में काफी समश्याइं आती हैं तो इनको समाप्त किया जाए प्राथमिक या प्राथमिक्ता प्राप्त छेत्र को पुनह परिवासित किया जाए जिसें सही तरीकें से किर्यानमिन हो सके 22 है ब्यासदरों के नियंतन गटा अटा लिया जाए ताकि बाजार परिवर्टियों का पता चल सके 23 है मार्ज 1903 में तक वानी जे बेंकों के जोखिम भारित परी संपतियों के संबंद में कम से कम चार पुंजी प्रयाप्तता के रूप में प्राप्त करनी जीए तो नर्शिम जो समीती है वो सही तरीके से एक निकाई के रूप में संपादित विविन गती वीधियों को पूरा करती है ब्याजदरों के नियंतर्ण को अठा लिया जाए बाजार परिवर्टियों का जिसे आसानी से किरियानमेंट हो सके मार्च 1993 तक मैंने बताया कि वानी जेक बैंको के जोखी में भारतिय परिसंपतियों के संबन्द में कम से कम 4% पूंजी प्राप्त कर लेनी जाए बैंको के समान रूप से लेखा पर देती अपनानी जाए वे अपने तुलन पत्रों या पूंड पारदर्शिता के रूप में बढ़ाया जाए रिण वसूली परकिर्या को तेज बनाने के लिए सरकार के विशेश अदालतें इसमें खोलनी जाए बैंको के ऐसो देया संदिक दिर्णों का कुछ बाग अधिगरन करने के लिए एक परिसंपत्ती पुनर निर्मार निधी ए एफार की विस्थापना की जाए ये नर्शिंग समीति की सिफारिसों में बैंकिंग परनाली में काफी सुधार होने की आसा थी परन्तु इन में से बहुत ही कम लागू की गई है अब हम चर्चा करेंगे बैंकिंग परनाली के हुए नवीन सुधार ये तो सिफारी से होई कि बैंकिंग परनाली में ऐसे कौन-कौन से सुधार हुए है जिसमें पहला है जैसा कि आप जानते हैं 1969 को 14 बड़े व्यापारिक बैंकों का राष्टे करुन हुआ जिसमें जमाय राष्य संग्रित होके साखाओं का काफी विश्तार भी हुआ है जिसमें ऐ परत्यासित वरदी भी हुई है जमाओं में तो अनेक परकार के 1991 में भी और भी सुधार किये गए हैं कि परमुक्षी फारिसों के बाद में बैंकिंग परनाली को किस परकार से सुधड़ किया जाए जिसमें पहली है पुन्जी प्रयाप्तता मानक पुन्जी प्रयाप्तता मानक भी एक सुधार के रूप में है Capital Adequation Norms के तहट ये भी एक इसके है पुन्जी प्रयाप्तता मानक को सही तरीके से उलेखित किया जाए कि किस परकार जोखिम से बचने के लिए भारती रिजरु बेंक ने अपरेल 1922 में में पुन्जी प्रयाप्तता मानक बनाए हैं जिनका बेंको में मार्च गुन्जी प्रयाप्तता में के पालन करना था सभी बेंको को 31 मार्च गुन्जी सु तिरानमत तक 4 परतिसत और 31 मार्ज दो हजार तक नो परतिसत भारित जोखिम पुन्जी प्राप्ता अनुपात भी प्राप्ते करना था पुन्जी करन करना किस परकार से कि भारत में जितने भी सारुजने बैंको का निधरन पुन्जी करन के अनुपात में करना ची बाहर सरकार ऐसे बैंको का पुन्जी योगदान दे रही है क्योंकि सरकार सर्व परथम 1934-1934 एक दोरान गूनिस राष्ट एकरत बैंकों को पुन्ह है पुन्जी करण के लिए 2700 करोड रुपे दिये इसके बाद 2024-95 में 6144 करोड रुपे और 9697 में 9909 करोड रुपे और 97,90 में 20,046 करोड रुपी परतेग वर्ष 9,35 प्रापतान पात में नहीं रख सकते हैं इसलिए सरकार पूंजी करण अंसदान कर रही है सारुजिनिक छेतर के बेंकों का आंसिक नीजी करण एक नीजी करण ये भी है जो कि सारुजिनिक छेतर के बेंक है उसको किस परकार से नीजी करण में दिया गया आंसिक नीजी करण किया गया ये भी है एक विवेक पूंड लेखा मानक जो अकाउंटिंग स्टेंडर है उनका सही तरीके से किर्यान वन किया जाए लेखा मानकों का लेखा मानकों का किस परकार से है ये भी इसके सुधारों में आता है रिनों की वसूली सही तरीके से किया जाए क्योंकि रिनों की वसूली भी एक एहम भूमिका रहती है रिनों की वसूली अगला है बेंक साखाओं का विस्तार में सवतंतर था साकाओं के विस्तार नीजी छेतर के प्रिवेसों पर जो नीजी छेतर बेंकों का प्रिवेस इसमें सवतंतर रखा गया है प्रिवेक्शन विवाग की भी बहत्तो बुर्मिका होती है वीती एपरेक्शन बोर्ड की स्थापना दोसी रीडियों का पर क्रिटी करने ये भी सम्बलित है बेंकिंग लोग पालियोजना जो बेंकिंग किरिया को सही तरीके से किरियानुइत हो सके बेंकिंग लोग पाल योजना के तहर जो भी शिकायत है इस योजना के तहर आप कर सकते हैं इसमें परते गरहाकों को ये सुविधा अपलब्द करवाएगी है बेंक तोखा दड़ी जांच का केंद्रिय बोर्ड मना है बेंक में किसी भी परकार की कोई भी दोखा दड़ी होती है तो केंद्रिय बोर्ड के माद्यम से आसानी से उसको किर्यानवन किया जाए इसका संगी हे परबंद है संगी हे परबंद में भी एक अग्रिनी इसमें भूमिका रहती है ये भी है एक उदारिकरत रिण मापदंड में भी है लेंडिंग नॉम्स लिबरलाइजड में भी महत्वपुन भूमीका है बेंको की कार्य विधी को सरल बनाने के लिए एक एहम उपाई किये गए है उदार साख नियंतन के उपाई भी उपाई गए है उदार साख नियंतर करने से भी एक महत्वपुन भूमिका का निर्वन इसमें हो पाता है उदार साख नियंतर तो इस परकार भी विविन परकार की ये सुधार है जो की नर्शिम समिती के अलावा है नर्शिम समितिक सुधारों को इस परकार से दित्ते शिफारिशों का धार पे भी इसमें किया गया है जिसमें 9% पूंजी प्रयात्ता अनुपातर रखना, एसो दे रिनो की वसूली करना, रिकावरी डेप्ट्स उन डियू टू बैंक्स और फाइनेशल इस्टूट एक्ट 1993 के तहट इस परकार भारत में बैंकिंग प्रणाली शेतर में एक परकार के सुधार हुए हैं जो कि रिजर्व बैंक ओफ इंडिया के बोर्ड की स्थापना क रूप में इनकी एक साहिक भूमिका का निर्वन भी हुआ है इस परकार से हम आज के इस वीडियो में हमने चर्चा की कि किस परकार से भारते बैंकिंग प्रणाली में नर्शिम समीती की कौन-कौन सी शिफारी से हैं और उसको किस परकार से लागु किया गया है इसी करम में हम अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि भारतिय जो यूनिट संख्या फिप्थ है वित्य बाजार या पूंजी बाजार वित्य बाजारों का वरगी करण किस परकार से होता है उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे क्यूंकि इस वीडियो में आपके एक्जाम में जो पुछे गए दो कुछे जाते हैं क्यूंकि इस चेप्टर में 3 परसन है पर्थम तो भारते बेंकिंग जो परनारी है उसकी 200 कमिया कौन सी रही है कई बार ये पसन पूछते हैं या फिर भारतिय बैंकिंग परनारी के सुधार के लिए नर्शिम समिती की कौन कौन सी सिफारी से हैं तीसरा कुशन पूछते हैं जो बैंकिंग समिती के सुधार के लिए कौन कौन से सुधाव है उनके बारे में भी क्युशन पूछा जाता है तो इस परकार से हमने यूनिट संख्या पर्थम से लेकर के फॉर तक आज तक हमने यूटूब चैनल या वीडियो के मादेम से हमने आपको डेली डिलिवर्ट किया है तो अगले हम यूनिट में हम चर्चा करेंगे फिप्थ यूनिट के अंतरगे कि वीतिय बाजार और जो पूंजी बाजार है फाइनिशल मार्केट है वो किस परकार से किर्यानवित होता है या वीतिय बाजार या पूंजी बाजार की कौन कौन से वर्गी करण है बाजार सरंजना को किस परकार से किर्यान वित किया गया है अगले वीडियो में मिलेंगे आप से तब तक के लिए भहुती भहुत धन्यवाद थैंक यू वेरी मच